हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास सेकंड के सब्जेक्ट इंग्लिश के वीक नंबर 26 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है Grammar. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, noun is a name of a person, place, things और एन एनिमल। बच्चों नाउन जो है किसे कहते हैं? एक वस्तु को, एनिमल को, किसी भी जानवर के नाम को, स्थान के नाम को या फिर किसी व्यक्ति के नाम को। ये सभी क्या होते हैं? नाउन होते हैं। Nouns are naming words. Noun जो हैं सभी क्या हैं? नेमिंग वर्ड्स हैं। जैसे कि बच्चे यहाँ पर एग्जाम्पल है, नर्स क्या है? पर्सन है। जू क्या है? जू मीन्स होता है चिड़ियाघर, तो जू जो है एक प्लेस है, स्थान है, तो नाउन है ये। टेबल क्या है? टेबल एक थिंग है, वस्तु। और हॉर्स क्या है? एक एनिमल है, जानवर है। तो ये सभी क्या हैं? नाउन हैं। अब यहाँ पर बच्चों क्वेश्चन है, look at the following pictures and colour them. दी गई पिक्चर्स को देखिए और इनमें कलर फिल करिए। तो बच्चों जहाँ पर पर्सन है उसमें आप पर्पल कलर फिल करेंगे, जहाँ पर थिंग है जो वस्तुएं हैं उनमें आप येलो कलर फिल करेंगे, प्लेस में जो स्थान है उनमें ब्लू कलर फिल करेंगे और एनिमल में जो जानवर हैं उनमें ग्रीन कलर फिल करेंगे। तो बच्चों यहाँ पर ये क्या है बच्चों? सीप, भेड़ है बच्चों, ये एनिमल है, एलिफेंट, डॉग। तो ये क्या है बच्चों? आप इनमें क्या करेंगे? ग्रीन कलर फिल करेंगे। अब है बच्चों यहाँ पर ये चर्च है, जो घर है और ये है हट। तो ये सभी क्या है? स्थान है, तो इनमें आप ब्लू कलर फिल करेंगे। नेक्स्ट बच्चों यहाँ पर ये गर्ल है, ये मैन है, बच्चों ये भी क्या है? बॉय है। तो इनमें जो है आप पर्पल कलर फिल करेंगे। क्या है ये? पर्सन है। अब बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्या है? ये ट्री है, पेड़, ये यहाँ पर बेड है और ये क्या है? ये है बच्चों ड्रम। तो बच्चों ये सभी क्या हैं? थिंग हैं, तो आप इनमें येलो कलर फिल करेंगे। अब है बच्चों question number two, circle the nouns. बच्चे यहाँ पर जो भी नाउन है उन पर आप सर्कल करेंगे। तो बच्चों टीचर क्या है? एक नाउन है। क्लास, क्लास जो है ये भी नाउन है क्योंकि क्लास एक स्थान है। कार मीन्स होती है गाड़ी, तो बच्चों ये भी क्या है? थिंग है। तो ये जो है तीनों क्या है? नाउन है। आप इन पर सर्कल करेंगे। स्विम मीन्स होता है तैरना, शॉपिंग करना, तो ये सभी क्या है? वर्ब हैं। ब्यूटीफुल क्या है? ब्यूटीफुल है डिस्क्राइबिंग वर्ड। कम मीन्स आना, बच्चों ये होता है वर्ब। नेक्स्ट है बर्ड, बर्ड मीन्स होती है चिड़िया या फिर कह सकते हैं पक्षी। एलिफेंट हाथी, तो दोनों क्या है बच्चों? बर्ड और एलिफेंट नाउन, तो इन पर आप सर्कल करेंगे। एबव मीन्स होता है ऊपर, तो बच्चों ये क्या है? ये है प्रीपोजिशन। नेक्स्ट है ग्रास, ग्रास मीन्स होती है घास जो कि एक नाउन है, तो बच्चों आप इस पर सर्कल करेंगे। ग्रो मीन्स होता है उगना, बच्चों ये वर्ब है। नेक्स्ट है मदर, माँ, चेयर कुर्सी, ग्रैंड मदर दादी माँ। तो बच्चों मदर, चेयर और ग्रैंड मदर तीनों ही वर्ड जो हैं ये नाउन हैं, तो आप इन पर सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है रेडी, रेडी मीन्स होता है तैयार होना। तो बच्चों ये क्या है? ये एक वर्ब है। नेक्स्ट है लैंप, हेयर, लायन, पैरट। तो बच्चों ये सभी क्या हैं? ये नाउन है, इन पर आप सर्कल करेंगे। नेक्स्ट है ब्रेड। तो बच्चों ब्रेड क्या है? एक नाउन है। रन मीन्स होता है दौड़ना, जो कि एक वर्ब है। संडे रविवार, वाइट सफ़ेद, रोज गुलाब। तो बच्चे तीनों क्या हैं? ये नाउन है, इन पर आप सर्कल करेंगे। अब है question number three, write down the names of three nouns you see at the following places. बच्चों यहाँ पर कुछ स्थान दिए गए हैं, वहाँ पर आप कौन कौन सी चीज़ें देखते हैं उनके आप यहाँ नाम लिखेंगे। तो आपको केवल यहाँ पर तीन तीन नाम लिखने हैं। तो जैसे कि यहाँ पर स्कूल है, तो बच्चे स्कूल में आप क्या क्या देखते हैं, एग्जाम्पल है जैसे कि स्टूडेंट्स। तो बच्चे स्कूल में और आप क्या देख सकते हैं, टीचर, ब्लैक बोर्ड, बस। अब नेक्स्ट है मार्केट, बाजार में आप क्या क्या देखते हैं। तो बच्चों यहाँ एग्जाम्पल है जैसे कि बॉय लड़का, और क्या क्या देखते हैं, फ्रूट्स देखते हैं, वेजिटेबल्स देखते हैं, पीपल बहुत सारे लोग आते जाते हैं वहाँ। नेक्स्ट है गार्डन, गार्डन में क्या देखते हैं बच्चे, गार्डन की पिक्चर है, जैसे कि एग्जाम्पल है ट्री, गार्डन में ट्री होते हैं और क्या होता है, हाउस है। यहाँ पर बच्चे देख सकते हैं गार्डन में हाउस होता है, वाटर होता है और फ्लावर्स होते हैं। अब है question number four, write names of the following animals you see at the zoo. को आप चिड़ियाघर में देखते हैं, आप उनके यहाँ पर नाम लिखेंगे। तो बच्चों जिराफ कहाँ होता है, चिड़ियाघर में होता है, यहाँ लिखेंगे giraffe, G I R A F F E giraffe. ये क्या है बच्चों, elephant, E L E P H A N T elephant. Next picture में है बच्चों lion, L I O N lion. ये है बच्चों zebra, Z E B R A zebra. Next picture में है monkey, M O N K E Y monkey. Next है बच्चों rhino, R H I N O rhino. तो बच्चों इन्हें हम कहाँ देखते हैं, जू में। अब है question number five, match the animals with their homes. बच्चे यहाँ पर एनिमल्स को उनके होम से मैच करेंगे। फर्स्ट है बच्चे यहाँ पर फिश, फिश कहाँ रहती है, वाटर में, वाटर के साथ मैच करेंगे। बर्ड कहाँ रहती है, नेस्ट में, घोंसले में, तो बच्चों इसके साथ मैच करेंगे। बैट कहाँ रहती है बच्चों, बैट रहती है केव में, तो बच्चों केव के साथ मैच करेंगे। केव मीन्स होती है गुफा। नेक्स्ट है स्पाइडर, स्पाइडर कहाँ रहती है, स्पाइडर मीन्स होती है मकड़ी, जो कि वेब में, it means जाल में रहती है, तो इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है बी, बी मीन्स होती है मधुमक्खी, तो बच्चों कहाँ रहती है बी, हाइव में, छत्ते में, तो बच्चों इसके साथ मैच करेंगे। अब है बच्चों question number six, read the following passage. दिए गए पैसेज को पढ़िए and answer the questions given below, और नीचे दिए गए क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। तो बच्चों यहाँ पर एक पैसेज है, I am a zebra, मैं एक जेब्रा हूँ। जेब्रा कहते हैं चित्तीदार घोड़े को, जिस पर वाइट और ब्लैक स्ट्रिप्स होती हैं। I live in the forest, मैं कहाँ रहता हूँ, फॉरेस्ट मीन्स होता है जंगल, मैं जंगल में रहता हूँ। I have black and white strips on my body, मेरे शरीर पर काली और सफ़ेद धारियाँ होती हैं। I look like a horse, मैं जो है एक घोड़े की तरह दिखाई देता हूँ। I can walk and hop like a horse, मैं एक घोड़े की तरह उछल सकता हूँ और चल सकता हूँ। I love to eat grass, मुझे घास खाना पसंद है। अब बच्चों क्वेश्चन है, Where does the zebra live? Zebra जो है कहाँ रहता है? तो बच्चों ऑप्शन है इन द फॉरेस्ट जंगल में, इन पार्क पार्क में, इन हाउस या फिर घर में। तो बच्चों आंसर है option number A in the forest. Next है it has strips on its body. इसके शरीर पर धारियाँ होती ऐसी होती हैं ब्लू एंड ग्रे, नीली और ग्रे, ब्लैक एंड वाइट या फिर रेड एंड वाइट। तो बच्चों आंसर है option number B. How does zebra look like? Zebra कैसा दिखाई देता है? लाइक एन एलिफेंट हाथी की तरह, लाइक ए कैमल ऊँट की तरह, या फिर लाइक ए हॉर्स या फिर हॉर्स की तरह। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर सी। अब है next zebra loves to eat. Zebra को क्या खाना पसंद होता है? मैंगो, कैरेट या फिर ग्रास। तो बच्चों आंसर है option number C grass, it means घास खानी पसंद होती है। अब है बच्चों नेक्स्ट एनिमल योगा पोजेज। यहाँ पर बच्चों योगा के कुछ पोजेज दिए गए हैं। Try these yoga poses at your home in the morning. तो बच्चों आप जो है इन पोजेज को सुबह को अपने घर पर करने की कोशिश करेंगे। तो फर्स्ट पोज कौन सा है बच्चों? I am an elephant, wide legged forward bending. बच्चों लेग्स को चौड़ा करके आगे की तरफ झुकना है, it means like a elephant. I am a hippo. तो बच्चों यहाँ पर है चाइल्ड पोज, आप देख सकते हैं। सेकंड पोज है ये। नेक्स्ट है I am a tiger, cat pose. तो बच्चों ये है cat pose. I am a crocodile. तो बच्चों ये है प्लैंक पोज। नेक्स्ट है आई एम ए बियर, मैं एक भालू हूँ। डाउनवर्ड फेसिंग डॉग पोज। बच्चों आगे की तरफ फेस को झुकाते हुए डॉग पोज है ये। नेक्स्ट है I am a snake, cobra pose. ये है बच्चों पिक्चर में आप देख सकते हैं कोबरा पोज। तो इन्हें आप अपने घर पर रोजाना सुबह को करने की कोशिश करेंगे। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.